सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेश और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ class 9th के पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर नंबर 2, जिसका नाम है samvidhan nirman. और आज हम यहाँ पर इसके 5 मार्क्स वाले जो question answer है वो कवर करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन दे रखा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना की प्रमुख आदर्शों की व्याख्या करें। अब हमने बताया था प्रस्तावना जो सबसे फ्रंट पेज होता है और उसमें जो चीज़ें दे रखी होती हैं वो ये हैं, ठीक है। तो इनको हमें समझना है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये उत्तर है इसका, हम भारत के लोग। पहली चीज़ यहाँ पर दे रखा हम भारत के लोग। देखिए पढ़ते हैं, भारतीय संविधान भारत के लोगों द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधियों द्वारा निर्मित और अधिनियमित है। तो देखिए हम भारत के लोग, यानी कि ये संबोधित किया जा रहा है यहाँ पर कि हम भारतीय जो लोग हैं, ये जो संविधान भारत का जो संविधान जो बनाया गया है वो किसके द्वारा बनाया गया, किसके द्वारा निर्मित है? वो निर्मित है हमारे द्वारा जो चुने गए प्रतिनिधि थे, जो संविधान सभा में गए थे। प्रत्यक्ष रूप से तो नहीं चुना गया था, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से लोगों द्वारा ही चुने गए थे, ठीक है। 10 लाख में से एक व्यक्ति चुन के गया था, तो वो व्यक्ति जो है हमारे द्वारा चुने गए थे और हमारे द्वारा ही निर्मित हुआ है संविधान। कहने का मतलब हमारे द्वारा, हमारे लिए, ठीक है। तो हम भारत के लोग यहाँ पर संबोधित किया जा रहा है। दूसरा देखेंगे प्रभुत्व संपन्न। प्रभुत्व संपन्न का मतलब हम अपने एक तरीके से खुद के मालिक हैं, हमें किसी भी देश के गुलामी में हम नहीं हैं, अब हम आज़ाद हैं, ठीक है। जैसे लिखा है यहाँ पर, लोगों को स्वयं से जुड़े प्रत्येक मामले का फैसला करने का अधिकार है, हम अपने फैसले स्वयं कर सकते हैं, ठीक है। और कोई बाहरी शक्ति भारत की सरकार को आदेश नहीं दे सकती, क्योंकि अब हम एक संप्रभुत्व देश बन चुका है हमारा, सम-, प्रभुत्व संपन्न देश है हमारा, तो हम किसी के गुलाम नहीं हैं या हमें कोई फोर्सफुली कोई आदेश नहीं दे सकता, कोई भी आदेश नहीं दे सकता। हम जितनी भी नीतियाँ बनाएंगे, जितने भी अपने, अ, नियम बनाएंगे अपने देश के अंदर हम बना सकते हैं, हमें किसी की परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पर। तो अगला है समाजवादी। देखिए कानून इस प्रकार बनाए जाएं ताकि सामाजिक और आर्थिक असमानताएं दूर हों। यहाँ पर जो समाजवादी की बात हो रही है कि समाजवाद को बढ़ावा दिया जाए, कि कानून इस प्रकार बनाया जाए कि सामाजिक और आर्थिक असमानताएं दूर हों, इस प्रकार के कानून बनाए जाएं, ठीक है। अगला देखेंगे धर्मनिरपेक्ष, यानी कि क्या है, धर्म के आधार पे नागरिक, नागरिकों के साथ किसी प्रकार का पक्षपात या भेदभाव नहीं होगा। कि धर्म के आधार पर क्या होगा कि किसी भी नागरिक के साथ कोई भी पक्षपात ना हो, ठीक है, बाइस ना हो, मतलब उसके साथ, अ, भेदभाव ना हो एक तरीके से, ठीक है। लोकतंत्रात्मक क्या है कि लोगों द्वारा शासक चुने जाते हैं और वो शासक जो है वो जनता के प्रति क्या रहेगा, जवाबदेह रहेगा। तो यही यहाँ पर लोकतंत्रात्मक, ठीक है। गणतंत्र, राष्ट्र का मुखिया जिसे बोलते हैं राष्ट्रपति वंशानुगत ना होकर निर्वाचित व्यक्ति होगा। कि अब यहाँ पर देखिए गणतंत्र का मतलब क्या है कि राष्ट्र का जो मुखिया होगा, राष्ट्रपति होगा, वो यहाँ पर वंशानुगत नहीं होगा कि बेट मतलब राजा का बेटा जैसे राजा होता है तो वंशानुगत होता है। इस प्रकार प्रेसिडेंट यहाँ पर नहीं बनेंगे कि राजा का बेटा राजा, यहाँ पर क्या होगा, निर्वाचित होगा वो, ठीक है, निर्वाचित व्यक्ति होगा। अगला है न्याय। नागरिकों के साथ जाति, लिंग, धर्म, रंग के आधार पे भेदभाव नहीं होगा, ये होगा न्याय का, ठीक है। स्वतंत्रता, नागरिकों की सोच और विचार अभिव्यक्ति की पूर्ण आज़ादी होगी कि नागरिक जो भी अपनी एक, एक तरीके से उनकी थॉट है, उनकी विचारधाराएं हैं और उनको पूरी आज़ादी होगी अपने बात रखने की, मतलब पूरी आज़ादी है, वो स्वतंत्र हैं, वो अपने मन की भाव भी बता सकते हैं, ठीक है। अगला है समानता। समानता क्या कि कानून के समक्ष सभी नागरिक समान हैं और ये समानता की ओर दिखाता है। बंधुत्व, सभी भारतीयों का आचरण एक परिवार के सदस्यों की तरह होना चाहिए कि जितने भी लोग हैं, आपको पता भारत में आ, कितनी विभिन्नताएं हैं, कितने ही मतलब डिफरेंट डिफरेंट कल्चर हैं, रीति रिवाज हैं, भाषाएं हैं, तौर तरीके हैं, लेकिन हम सभी में क्या है, हम कहते हैं कि अनेकता में एकता, कि हम में बहुत अनेकताएं हैं लेकिन फिर भी एकता है, यानी कि बंधुत्व है। तो ये सी, ये सभी चीज़ों को हमने संविधान की प्रस्तावना में ये सब चीज़ें आप देखेंगे और पूरा संविधान इन्हीं चीज़ों पर आधारित है। I hope आपको ये समझ आ चुका होगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। संविधान क्या है, हमें एक देश के लिए संविधान की आवश्यकता क्यों है? तो देखिए ले रखा है कि संविधान क्या है, पहले तो आपको ये बताना है। ये जितने क्वेश्चन है पाँच मार्क्स वाले क्वेश्चन है, ठीक है। और संविधान की आवश्यकता क्यों है, और देखिए या तो क्वेश्चन ऐसे पूछेगा संविधान के मुख्य कार्य क्या हैं। तो पहले देख लेते हैं कि संविधान क्या है। किसी देश का संविधान लिखित नियमों का एक समूह है जिसे देश में एक साथ रहने वाले लोगों द्वारा सामूहिक रूप से स्वीकार किया जाता है। तो ये क्या है, लिखित एक तरीके से दस्तावेज है या नियमों का समूह है, और वहाँ के जो किसी देश में जब ये लागू होता है तो उस देश के लोग जो हैं इसे स्वीकार करते हैं सामूहिक रूप से, उसका पालन करते हैं। संविधान सर्वोच्च कानून है, सबसे बड़ा कानून संविधान है, और जिससे किसी क्षेत्र में रहने वाले लोगों के बीच के आपसी संबंध तय होने के साथ साथ लोगों और सरकार के बीच में संबंध भी तय होते हैं। तो ये क्या दर्शाता है कि लोगों के बीच में कैसा आपसी संबंध होना चाहिए, ये सरकार के साथ लोगों का संबंध कैसा होना चाहिए, जैसे कि सरकार जवाबदेह होगी लोगों के प्रति, ये सरकार लोगों के लिए कार्य करेगी, ये सब चीज़ें यहाँ पर निहित होती हैं। अच्छा, ये संविधान की यहाँ पर परिभाषा हो गई, इसके कुछ विशेषताएं भी यहाँ पर दे रखी हैं। अब देखो संविधान की आवश्यकता क्या है, इसकी ज़रूरत क्यों है, समझ लेते हैं।
देखिए, पहला पॉइंट है, ये साथ रह रहे विभिन्न प्रकार के लोगों के बीच भरोसा एवं सहयोग विकसित करता है। अगर आपने देखा हो दक्षिण अफ्रीका में भी हम उसकी बात कर ले संविधान की, तो उनमें क्या था, पहले तो भरोसा नहीं था, लेकिन संविधान के बनने के बाद उनमें भरोसा हुआ एक दूसरे पर। जो गोरे थे, जो श्वेत चमड़ी वाले जो लोग थे, उनका भरोसा हो गया। जो अश्वेत लोग थे यानी काली चमड़ी वाले लोग, उनके उनसे भरोसा हुआ, ठीक है। तो इसी प्रकार भारत के अंदर भी अगर बात करें तो आपसी भरोसे को और सहयोग को विकसित करता है संविधान। दूसरा देखेंगे, ये स्पष्ट करता है कि सरकार का गठन कैसे होगा और कैसे फै-, किसे फैसला लेने का अधिकार होगा, कि सरकार कैसे बनाई जाएगी, किस प्रकार से गठन होगा सरकार का, फैसला लेने का अधिकार मतलब किस मुद्दे पर कौन फैसला लेगा, या जैसे न्यायपालिका के कुछ कार्य होंगे, विधायिका के कुछ कार्य होंगे, कार्यपालिका के कुछ कार्य होंगे, तो इनके अंदर में क्या-क्या काम आएंगे। इसी प्रकार राष्ट्रपति के अंदर मतलब अंडर में क्या-क्या काम आते हैं, ये प्रधानमंत्री के दायरे में क्या काम आते हैं, सीएम के दायरे में क्या काम आते हैं, ये कौन डिसाइड करेगा, ये संविधान डिसाइड करता है कि सरकार का गठन कैसे होगा, सरकार कैसे बनाई जाएगी, निर्वाचित होगी या फिर और भी जो तरीके होते हैं कैसे बनाई जाएगी, मतलब ये संविधान डिसाइड करेगा। इसके बाद फैसले लेने का अधिकार किससे होगा, ये भी संविधान में ब्यौरा दिया है इसका, ठीक है। अब देखेंगे थर्ड देखेंगे, ये सरकार के अधिकारों की सीमा निर्धारित करता है कि वो किस सीमा के अंदर रहकर कार्य करेंगे। सरकार की कुछ सीमाएं होती हैं, कुछ लिमिटेशन होती हैं, ठीक है, क्योंकि वो अगर ये सीमा निर्धारित ना की जाए तो सरकार तानाशाह बन सकती है, अपनी मनमानी कर सकती है। तो इसलिए कुछ सीमाएं होती हैं और निर्धा-, निर्धारित करते हैं। ये कौन करता है, ये संविधान करता है कि कौन सा कार्य किसके अंडर में आता है, और हमें बताता है कि नागरिकों का क्या अधिकार है। ये संविधान ही बताता है कि हमारे नागरिक, हम नागरिक जो हैं उनका क्या अधिकार है। ये कौन बनाता, कौन बताता है हमें, संविधान बताता है। चौथा देखेंगे, यह अच्छे समाज के गठन के लिए लोगों की आकांक्षाओं को अभिव्यक्त करता है कि अच्छे समाज का गठन हो, इसीलिए लोगों की आकांक्षाओं यानी लोगों की क्या क्या आवश्यकताएं हैं या नीड क्या है, तो उनकी आवश्यक आकांक्षाओं को भी अभिव्यक्त करता है। तो संविधान देखो, आप पूरी देख लो, पूरी संविधान में लोगों के हित में ही चीज़ें लिखी गई हैं और विभिन्न प्रकार के जो जातीय समूह है, लिंग है, धार्मिक, अ, सांप्रदायिक लोग हैं यहाँ पर, मतलब बहुत सारी डिफ्रेंशिएशन है भारत के अंदर। और देखो, संविधान जब बनाया जा रहा था तो अलग-अलग तबके के लोग, अलग-अलग धार्मिक लोग, अलग-अलग धर्म के लोग, मतलब अलग-अलग जातियों के लोग संविधान को बनाने में स-, मतलब उसमें शामिल थे और उन्होंने अपने मतलब सभी तबकों की बात हो रही है यहाँ पर कि सभी के हित में ही कार्य किए गए हैं संविधान के अंदर। तो ये क्या है कि एक अच्छे समाज के गठन के लिए लोगों की आकांक्षाएं, जो उस समय संविधान सभा बनाया जा रहा था, वो उनकी सिर्फ उनकी आकांक्षाएं नहीं थी, वो लोगों की आकांक्षाएं थी जिन लोगों ने उनको चुन के भेजा था वो अपने क्षेत्र से, ताकि वो उनकी आवाज़ बनकर या वो संविधान में उनकी आकांक्षाओं की आकांक्षा को भी जोड़ा जा सके। आप समझ रहे हैं? तो ये आकांक्षाएं किन की थी? ये लोगों की आकांक्षाएं थी। और आज भी हमारा संविधान क्या है? जीवित दस्तावेज है, क्योंकि कई संविधानों को, कई देशों के संविधानों को नष्ट कर दिया गया, वो दोबारा बनाए गए, लेकिन फिर वो फेल हो गए। लेकिन हमारा संविधान अभी तक चल रहा है। और क्यों चल रहा है? क्योंकि जीवित संविधान है। ये मैंने अभी को बताया था, जब भी इसको लिखा गया था ना, तो बड़ी दूरदर्शिता को सोच समझ के कि आगे भी संविधान को कोई नष्ट ना कर सके, संविधान को इतनी बेहतरीन तरीके से बनाया गया। तो I hope आपको समझ आ चुका होगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। विश्व के अधिकतर देश अपनी आवश्यकता के अनुसार संविधान को बदल रहे हैं, परंतु भारतीय संविधान आज तक स्वीकार्य है। क्या यह किसी भी संविधान के लिए असाधारण उपलब्धि है? अपने उत्तर के समर्थन में कारण दीजिए। तो देखिए, अगर हम बात करें कि पूरे विश्व भर में बहुत सारे ऐसे देश हैं जो उनकी आवश्यकताओं के अनुसार संविधान को बदल रहे हैं, लेकिन हमारा संविधान क्या आज तक स्वीकार्य है, ये बात हो रही है। क्योंकि ये एक जैसे मौलिक अधिकार है, छः मौलिक अधिकार है। अब इस मौलिक अधिकार से किसी को क्या ऐतराज़ होगा बताइए? ये तो हमारे हित में ही है ना एक तरीके से। तो ऐसी ऐसी चीज़ें हमारे भारत के संविधान में जोड़ी गई हैं जो आगे तक भी हमारे लिए हितकारी ही रहेंगी और इनको बदलना बहुत मुश्किल है। कहने का मतलब वैसे मौलिक अधिकार को बदला नहीं जा सकता इसमें, पता आपको, इसमें संशोधन कर सकते हैं, कुछ प्रावधान है संविधान में संशोधन कर सकते हैं, बदलाव कर सकते हैं कुछ चीज़ें अगर समय के साथ ऐसा लगा तो ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं इसका आंसर क्या है। देखेंगे पहला पॉइंट, संविधान सिर्फ संविधान सभा के सदस्यों के विचार को ही व्यक्त नहीं करता है, अपितु यह अपने समय की व्यापक सहमति को भी व्यक्त करता है। देखिए, संविधान सभा में जो लोग थे, सदस्य थे, उनके ही विचारों को यहाँ पे नहीं व्यक्त किया जा रहा, लेकिन इसमें क्या था, उस देखो अपने समय के व्यापक सहमतियों को व्यक्त करता है कि उसमें जितने भी लोग थे वो सब सहमत थे इन जो नियम बनाए जा रहे थे संविधान के अंदर, उन पे चर्चा हो रही थी, उन पे वाद विवाद हो रहा था, तब कोई नियम बनाया जा रहा था। दूसरा देखेंगे, दुनिया के कई देशों में संविधान को पुनः लिखना पड़ा क्योंकि संविधान में निहित बुनियादी बातों पर ही वहाँ के सभी सामाजिक समूहों एवं राजनीतिक दलों की सहमति नहीं थी।
कई ऐसे देश थे जिनके संविधान को पुनः लिखना पड़ा, दोबारा से लिखना पड़ा, क्योंकि संविधान में निहित जितनी बुनियादी बातें थी वहाँ के सभी जो सामाजिक समूह थे, राजनीतिक दल थे, वो सब सहमत नहीं थे उससे, तो इसको क्या किया, दोबारा से लिखना पड़ा। अब देखिए, जब हमारा संविधान बनाया जा रहा था तो उसमें ऐसा नहीं है, उसमें पूरे भारत से लोग आए हुए थे, विभिन्न विभिन्न तबके के लोग आए थे, विभिन्न जातियों के लोग आए थे, धार्मिक लोग आए थे, अलग अलग धर्म के लोग आए थे, ठीक है, अलग अलग संप्रदाय के लोग आए थे। तो उन्होंने क्या किया, कबीलों के लोग आए थे, उन्होंने उन लोगों की आवाज़ को लेकर आए थे एक तरीके से संविधान को बनाने के लिए। जो लोगों द्वारा आकांक्षाएं थी उनको ही संविधान में शामिल किया गया। I hope आपको समझ आ रहा है। जिसी इस और इसीलिए संविधान क्या है, जीवित दस्तावेज है जो अभी तक स्वीकार्य है, अभी तक स्वीकार्य है, ठीक है। इसमें संशोधन होता आया है, समय समय पर जब भी आवश्यकता पड़ी है तो संशोधन होता आया है, लेकिन इसमें हम चीज़ों को मतलब संविधान को हटा नहीं सकते, नष्ट नहीं कर सकते। कई संविधानों को नष्ट कर दिया गया। आप नेपाल के संविधान को देख लो, आप फ्रांस के संविधान को देख लो, मतलब कितनी बार बदल नष्ट करके दोबारा बनाया गया। चलिए, फ्रांस हमसे इतनी डेवलप कंट्री, फिर भी उनका संविधान नष्ट करके दोबारा बनाया गया। तो हम तो बेस्ट हैं ना इस मामले में, हम काफ़ी बेस्ट हैं सभी कंट्रियों से। संविधान सभा भारतीय लोगों का प्रतिनिधित्व कर रही थी। उस समय सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार नहीं था, अतः संविधान सभा का चुनाव देश के लोग प्रत्यक्ष रूप से नहीं कर सकते थे। अगर देखिए उस समय क्या था कि संविधान सभा भारतीय लोगों का प्रतिनिधित्व कर रही थी, कि भारतीय लोग के एक तरीके से रिप्रेजेंटेटिव बन के ये जो संविधान सभा गई थी वहाँ पर, ठीक है, असेंबली में। और उसमें सब सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार तो यहाँ पर था नहीं कि हर एक व्यक्ति वोट देगा फिर चुनाव होंगे, तो ये बहुत लंबा प्रोसेस बन जाता। लेकिन इसमें मोटा मोटा तौर पे क्या था, अप्रत्यक्ष रूप से लोगों को चुना गया था। फिर भी ऐसे लोग गए थे जो जनता की आवाज़ बनकर वहाँ पे गए थे, ठीक है, जनता के लिए कार्य करने गए थे। और संविधान सभा का चुनाव देश के लोग प्रत्यक्ष रूप से नहीं कर सकते थे, प्रत्यक्ष रूप से यहाँ पर नहीं हुआ था। तो यहाँ पर जो मेन है ना, संविधान सभा का, संविधान सभा भारतीय लोगों का प्रतिनिधित्व कर रही थी। तो लोग जो थे, ये जो लोग थे, इन्हीं की तो आकांक्षाएं थी, इसलिए तो स्वीकार्य है आज भी। तो चौथा पॉइंट देखेंगे, सामाजिक रूप से इस सभा में सभी समूह, जाति, वर्ग, धर्म, पेशे के लोग, अभी हमने बताया था आपको अभी भी कि जाति के लोग, समूह के लोग, वर्ग, धर्म और पेशे, अलग-अलग प्रोफेशनल लोग आए थे, प्रोफेशन के लोग आए थे। ये प्रचलित प्रांतीय विधानमंडल के सदस्यों द्वारा देश के सभी क्षेत्रों की सहभागिता को सुनिश्चित करते हुए चुने गए थे कि पूरे भारत से लोग आएँ, इस बात को सुनिश्चित किया गया था। चलिए बढ़ते हैं फिफ्थ की तरफ। संविधान सभा का कार्य व्यवस्थित, खुला और सर्वसम्मति बनाने का प्रयास पर आधारित था। देखिए एक्चुअली कोई बात छुपी नहीं रहेगी, एक व्यवस्थित कार्य था, यहाँ पर खुला कार्य था कि कोई भी व्यक्ति, मतलब कोई भी चीज़ अगर संविधान में आ रही है उस पर पहले बहस होगी, वाद विवाद होगा, उसमें कुछ कमियां होंगी उनको दूर किया जाएगा। तो खुलेआम था ये, एक तरीके से जितने भी नियम बनाए जा रहे थे वो खुला था।
ऐसा नहीं कि किसी कबीले से, किसी जाति से, किसी धर्म के व्यक्ति से, मतलब किसी धर्म समुदाय से कोई चीज़ छुपी थी, इसमें सब कुछ खुलेआम था, ठीक है, मतलब खुलापन था। और उस पर वाद विवाद होता था, मतलब बहस होती थी, कई कई दिनों तक भी बहस होती थी किसी मुद्दे को लेकर, ठीक है। सर्वसम्मति बनाने का प्रयास पर आधारित था, इस पर सबकी सम्मति होगी तभी वो नियम आगे लागू होगा, कहने का मतलब संविधान के अंदर वो जोड़ा जाएगा। तो सर्वसम्मति थी यहाँ पर, सबकी सहमति थी। सबसे पहले कुछ बुनियादी सिद्धांत निश्चय किए गए और उन पर सबकी सहमति बनाई गई। पहले तो बुनियादी चीज़ों को निश्चित किया गया, कुछ ऐसे सिद्धांत, ठीक है, और उन पर सबकी सहमति बनाई गई। तत्पश्चात प्रारूप कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने चर्चा के लिए एक प्रारूप संविधान बनाया कि एक, एक मॉडल बना के दिया यहाँ पर संविधान का, और इन दस्तावेजों को गंभीरता से पढ़ा गया, ठीक है, इनको पढ़ा गया और बहुत चर्चाएं होने के पश्चात इसे पेश किया गया। और पिछली आधी सदी से ज़्यादा की अवधि में अनेक सामाजिक समूहों ने संविधान संविधान के कुछ प्रावधानों का सवाल उठाए। आधी सदी तक यहाँ पर क्या हुआ, समाज सामाजिक समूहों ने संविधान के कुछ प्रावधानों पर आवाज़, मतलब कुछ आवाज़ उठाई, सवाल उठाए कि ये ऐसी चीज़ ये नहीं होनी चाहिए। किसी भी बड़े सामाजिक समूह या राजनीतिक दल ने स्वयं संविधान की वैधता पर आ, सवाल नहीं उठाया, बट वो कुछ सामाजिक समूह थे जिन्होंने अपनी बात रखी, ठीक है, सवाल उठाए, ठीक है, किस पर, संविधान के कुछ नियमों पर, कुछ प्रावधानों पर सवाल उठाए, लेकिन किसी राजनीतिक दल ने या, ठीक है, स्वयं संविधान की वैधता, देखिए किसी सामाजिक समूह, बड़े सामाजिक समूह या राजनीतिक दल ने ऐसी बात नहीं करी या संविधान के वैधता पर सवाल नहीं उठाया। ये किसी भी संविधान के लिए एक असाधारण उपलब्धि है। अगर देखा जाए, देखिए बहुत सारे देशों में संविधान देखो विफल हो गए, फेल हो गए, लेकिन हमारे लिए क्या थी, ये एक असाधारण उपलब्धि है एक तरीके से देखा जाए तो, कि हमने जो उपलब्धि प्राप्त करी और पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा संविधान जो है भारतीय संविधान है, ठीक है। तो इतना बेस्ट संविधान है जो आज तक चले आ रहा है, आज भी इसमें संशोधन होते हैं लेकिन इसको नष्ट नहीं किया गया, बदला नहीं किया, मतलब बदला नहीं गया इसको। तो ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि जो संविधान सभा के जो मेंबर थे उन्होंने काफ़ी सोच समझकर अपनी समझदारी और सूझबूझ का इस्तेमाल करके इसको बनाया, ताकि मतलब आने वाले समय में भी इसको नष्ट ना किया जा सके, इसको बदला ना जा सके। इसमें कुछ संशोधन, कुछ बदलाव होते हैं, कुछ नियम को बदले जा सकते हैं, ये सब चीज़ें हैं। आई होप आपको यहाँ तक समझ आ चुका होगा, और अगर फिर भी आपको कुछ भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। आजकल यहाँ पर सिर्फ तीन क्वेश्चन था जो पाँच पाँच मार्क्स वाले थे, सिर्फ तीन क्वेश्चन, ठीक है, जो कि आपकी पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप इनकी तैयारी करिए और हमें बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। कोई डाउट हो तो हमें बताइए और हम कोशिश करेंगे कि आपकी पूरी हेल्प करें। तब तक के लिए आप यहीं पर हम इस वीडियो को रोक देते हैं और अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।